नमस्कार, मैं हूं विशेष सिंह राजपूत और आप देख रहे हैं VOICE OF MP NEWS। जो है नगर परिषद राजगढ़ का चुनाव का प्रचार प्रसार, अ, जोरों पर है। आज हमारे साथ वार्ड क्रमांक 5 से भारतीय जनता पार्टी के युवा नेता एवं प्रत्याशी वार्ड क्रमांक 5 से हार्दिक जी तातेड़ हैं। दादा, सर्वप्रथम VOICE OF MP NEWS में आपका स्वागत है।
आपका बहुत बहुत स्वागत है विशेष भाई और आपकी पूरी टीम का।
आपके द्वारा वार्ड क्रमांक 5 से भारतीय जनता पार्टी से पार्षद पद हेतु चुनाव लड़ा जा रहा है, तो आप जो है डोर टू डोर संपर्क कर रहे हैं, तो किस प्रकार का जन समर्थन आपको प्राप्त हो रहा है?
मैं हार्दिक तातेड़, भारतीय जनता पार्टी ने मुझे वार्ड क्रमांक 5 से अपना प्रत्याशी घोषित किया है। डोर टू डोर संपर्क हुआ है मेरा, लगभग सभी जगह हुआ है। हमारे वार्ड क्रमांक 5 में सबसे बड़ी कॉलोनी राजेंद्र कॉलोनी आती है। सभी माताएं बहनों का, बुजुर्गों का, भाइयों का, अंकल का, सभी का अच्छा, बहुत अच्छा जन समर्थन मिल रहा है, आशीर्वाद मिल रहा है और उनसे यही उम्मीद है कि आगे मुझे पूर्ण रूप से आशीर्वाद दे। विकास की सोच को लेकर निकले हैं। पूरी कॉलोनी का डेवलपमेंट किस तरह से हो, पूरे वार्ड का डेवलपमेंट किस तरीके से हो और उसके बाद नगर का डेवलपमेंट किस तरीके से हो, जो चीज़ रुकी है, बस इसी सोच पर आगे बढ़े हैं कि उसको किस तरीके से आगे बढ़ाना है, ये काम करना है।
आप जो है पूरे वार्ड का भ्रमण कर रहे हैं, तो किस प्रकार की समस्या आपको देखने को मिल रही है और आपके मन में ऐसा है कि इस कार्य को मुझे आगे करना है?
समस्या, समस्या तो 5 साल में सारी जगह पैदा हो गई। पिछले जो 10 साल भाजपा के कार्यकाल के थे, उस, उसमें देखा कि उस समय हम लोगों ने जो व्यवस्थाएं की थी वो 5 साल में सारी चरमरा गई। उसमें वो चीज़ आगे बढ़ ही नहीं पाई, राजगढ़ और पीछे हो गया। देखने में मूलभूत यही आया, बात आई, मैं जहाँ खड़ा हूँ राजेंद्र कॉलोनी की, ये अवैध कॉलोनी थी, इसका हम प्रोसीजर वैध कराने के लिए 90% तक करा चुके थे। 5 साल की कांग्रेस शासन में ये 10% भी आगे नहीं बढ़ा। अगर वो बढ़ जाता तो मान के चलिए कि जनता का जो पैसा लगा है रोड बनने में या दूसरी चीज़ यहाँ पर डेवलपमेंट, वो कार्य भी नगर पालिका कर पाती और पैसा भी जनता का पूरा बचता। उसमें कुछ जन सहयोग का रखा था उस समय, तो जन सहयोग से भी कार्य होने थे। कुछ लोगों को गलत फहमियाँ या भ्रांतियाँ ये है कि पैसा वहाँ पर जमा है, ये है, तो उसमें यही हो रहा था कि 25% पैसा नगर पालिका में जमा कराया गया था और जो लोगों को मिला है वापस, जिन जिन लोगों ने अपने आवेदन दिए उसमें 75% पैसा नगर पालिका लगा रही थी। तो ये सारी चीज़ें हैं, सड़क, नाली, पानी, ये तो मूलभूत सुविधाएं होती ही है, हर जनप्रतिनिधि इसकी बात करता है, करना भी चाहिए। पर मैं इनके साथ-साथ वार्ड के रहवासियों को किसी भी प्रकार की समस्या होती, वार्ड ठीक है, राजगढ़ के रहवासियों को अगर किसी भी प्रकार की समस्या होती है, उनका सुख है, उनकी खुशियां बांटने के लिए जो भी होता है, तो मैं उनके साथ तत्पर खड़ा हूं, चाहे रात हो दिन हो, वो मुझे खबर करेंगे या मुझे कोई चीज़ की पता चलेगी तो मैं उनके साथ उपस्थित हूँ। सुख है, उनकी खुशियाँ बांटने के लिए जो भी होता है तो मैं उनके साथ तत्पर खड़ा हूँ, चाहे रात हो दिन हो, वो मुझे खबर करेंगे या मुझे कोई चीज़ की पता चलेगी तो मैं उनके साथ उपस्थित हूँ।
जैसा कि आज राजगढ़ नगर के चुनाव में एक शब्द की बहुत चर्चा हो रही, विज़न। मुझे जानकारी मिली कि विज़न शब्द का सर्वप्रथम उपयोग आपने ही किया था, तो इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
ये तो आप भी जानते हैं, आज से मेरे हिसाब से हम 10-15 दिन पहले मिले थे बाहर पुराने बस स्टैंड के आसपास। उस दिन भी मैंने आपको यही शब्द बोला था कि सड़क, पानी, नाली, सफाई, इस चीज़ की बात हर जनप्रतिनिधि करेगा, हर चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशी को करना चाहिए। वार्ड के रहवासियों को उम्मीद भी उसी चीज़ की होती है, पर उसी के साथ साथ आपका आगे की सोच क्या है उस चीज़ को भी लेकर चलना है। जैसे मेरा वार्ड का आप विज़न शब्द की बात कर रहे हैं तो वो सिर्फ विज़न एकमात्र शब्द नहीं है, उसके पीछे सारी जो आगे तक की रूपरेखा है, सोच है, वो सारी सब कुछ है। ये वेद कॉलोनी का जो प्रोविज़न था जो 90% पे आके रुक गया, ये भी एक विज़न है कि शत प्रतिशत इसको 100% पहले कराएं और नगर पालिका से यहाँ पूरा डेवलपमेंट हो, चाहे वो फिर किसी भी प्रकार का हो। आज भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो पिछले कार्यकाल में, हमारे कार्यकाल में छूटी थी, वो वहीं के वहीं हैं, उनको आगे बढ़ाना है। और उसके बाद नागरिक जनों की जो समस्या होगी, जो तकलीफ होगी, मैं मेरा घोषणा पत्र बोलूँगा तो उसमें मेरी बातें होगी, उनकी क्या बातें मैं वो तो मैं वो सुनना चाहता हूँ कि वो जो बोले उस पर अपन निराकरण कैसे कर सकते हैं, काम कर सकते हैं, वो काम करना है। यही विज़न है। ये समझ लीजिए कि मतलब बस जनता क्या चाहती है उनसे समझ के दायरे में लाके वो काम कैसे किया जा सकता है, ये चीज़ की सोच को लेकर आगे चले हैं। सीसीटीवी कैमरे प्रमुख हैं यहाँ पर, सुरक्षा अच्छे हो, सफाई की व्यवस्था हो, सौंदर्यीकरण हो और वार्ड का संपूर्ण विकास, राजगढ़ का संपूर्ण विकास, भाजपा की परिषद, ये चीज़ की है सोच, बस यही चीज़ को लेकर आगे बढ़े हैं।
जैसा कि आपने बताया अवैध कॉलोनी और वैध कॉलोनी के बारे में आपने जिक्र किया, आपके वार्ड की प्रमुख समस्या ये अवैध कॉलोनी रही है, तो इस संबंध में आप क्या कहेंगे?
हाँ, अवैध कॉलोनी की जो समस्या रही, मैं बता रहा हूँ ना कि हमारे समय पर वो प्रोसीजर 90% तक हो गया था, 10% उसको आगे बढ़ा देते तो जनता का पैसा नहीं लगता। आज पूरा 100% पैसा जनता ने लगाकर सड़क बनाई है, सारी चीज़ करी है। तो मेरा प्रयास यही रहेगा कि सबसे पहले इस कॉलोनी का वैध कराने का जो प्रयास है उसको पूर्ण किया जाए, और वो हो या नहीं हो, कम से कम जहाँ पर जिस भी प्रकार का सहयोग लगता है, मेन सड़क ये जो बीच का एक मुख्य मार्ग अधूरा पड़ा है उदय पैलेस तक, ये घर के कॉर्नर से, जिसमें बीच में दो तीन मंदिर भी आते हैं प्रमुख, कई माताएं बहनें मंदिर आती हैं, उनकी समस्या है। हम लोगों को देखते हैं कि बाइक और कार से चलने में अगर परेशानी हो सकती है तो वो तो लोग पैदल चलते हैं जल लेकर, तो भगवान की आराधना के लिए निकलते हैं, वो कीचड़ का सामना करना और ये सब चीज़ें। तो ये तो कॉलोनी वैध हो अवैध हो, किसी भी प्रकार से इसको जिस तरीके से भी लाया जाएगा, प्रस्ताव में लाकर इसका काम सबसे पहले इस सड़क का निर्माण करना है, जहाँ पे नालियों वगैरह की परेशानी है उसको, और समय पर वो प्रोसीजर 90% तक हो गया था, 10% उसको आगे बढ़ा देते तो जनता का पैसा नहीं लगता। आज पूरा 100% पैसा जनता ने लगाकर सड़क बनाई है, सारी चीज़ करी है। तो मेरा प्रयास यही रहेगा कि सबसे पहले इस कॉलोनी का वैध कराने का जो प्रयास है उसको पूर्ण किया जाए, और वो हो या नहीं हो, कम से कम जहाँ पर जिस भी प्रकार का सहयोग लगता है, मेन सड़क ये जो बीच का एक मुख्य मार्ग अधूरा पड़ा है उदय पैलेस तक, ये घर के कॉर्नर से, जिसमें बीच में दो तीन मंदिर भी आते हैं प्रमुख, कई माताएं बहनें मंदिर आती हैं, उनकी समस्या है। हम लोगों को देखते हैं कि बाइक और कार से चलने में अगर परेशानी हो सकती है तो वो तो लोग पैदल चलते हैं जल लेकर, तो भगवान की आराधना के लिए निकलते हैं, वो कीचड़ का सामना करना और ये सब चीज़ें, तो ये तो कॉलोनी वैध हो अवैध हो किसी भी प्रकार से इसको जिस तरीके से भी लाया जाएगा, प्रस्ताव में लाकर इसका काम सबसे पहले इस सड़क का निर्माण करना है, जहाँ पे नालियों वगैरह की परेशानी है उसको, और जल जो कि सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि कुछ घरों में पाइपलाइन जहाँ थी वहीं के वहीं है, वो कैसे पहुँचे उसकी फिक्र भी करना है। शुरू में सारी ये छोटी-छोटी चीज़ों को करना है। ये सड़क प्रमुख है, इसका कार्य करना है चाहे किसी भी तरीके से हो। और उसके अलावा वार्डवासी जहाँ भी बताएंगे कि उनकी ये समस्या है उसको नोट करके उस पर शीघ्र निराकरण किया जाएगा। और उनके, मैं तो उनसे उन, वो माध्यम बनाना चाहता हूँ उनको कि वो बताएं मुझे कि क्या करना है, किस तरीके के अप्रोच, मेरे दिमाग के प्लान जो है वो तो है ही, पर वो किस प्रकार की अप्रोच चाहते हैं अपन, वो सब चीज़ों को लाकर स्टडी कर कर और उस पर काम करना चाहते हैं। हर जगह से प्रयास करके, अगर ये सबसे बड़ी कॉलोनी है, वार्ड है, तो मेरा वार्ड अगर कॉलोनी सबसे बड़ी है तो सबसे अच्छी कॉलोनी बने, बस यही प्लान है मेरा। और इसके अलावा संपूर्ण वार्ड में भी, वार्ड के अलावा राजगढ़ शहर में भी, जहां भी जिस भी प्रकार की जरूरत लगती है, मैं हमेशा राजगढ़ के नागरिकजन परिवारजनों के साथ खड़ा हूँ।
ये थे हमारे साथ भाजपा के युवा नेता हार्दिक जी तातेड़ एवं वार्ड क्रमांक पाँच से भाजपा प्रत्याशी। धन्यवाद।